विंटर्स में बेसन को इस तरीके से अपने चेहरे पे लगाओगे दोस्तों, इससे चेहरे का कालापन दूर होगा, स्किन की फाइन लाइंस दूर होंगी, स्किन ग्लोई दिखेगी, मॉइस्चराइज़र लगाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी और चेहरे की जो रंगत है ना वो क्या बताऊँ, इतनी ज़्यादा उभर के आपके चेहरे पे आएगी ना, बहुत अमेजिंग रिजल्ट ये देने वाली है। इस रेमेडी को दोस्तों आप विंटर्स में छोड़ के नॉर्मल जो टाइम होता है उस टाइम पे भी लगा सकते हो अगर आपकी ड्राई स्किन है। तो देख लेते हैं इस रेमेडी को आपको बनाना किस तरीके से है। इसको बनाने के लिए चाहिए दोस्तों यहाँ पे आधा चम्मच के करीबन बेसन, आप एक चम्मच भी बेसन ले सकते हैं। और बेसन आपको पता है एक नेचुरल क्लिनजर का काम आपकी स्किन के लिए करता है। देन उसमें आपको थोड़ा सा वाइल्ड टर्मरिक लेनी है, कस्तूरी हल्दी लेनी है, थोड़ा सा pinch of haldi लेंगे। उसके बाद आपको ऐड करनी है दोस्तों इसमें मलाई। तो एक चम्मच के करीबन मलाई ऐड करेंगे एंड आधे चम्मच के करीबन आप इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड करेंगे। जो हमने इसमें इंग्रेडिएंट्स ऐड करे हैं दोस्तों, कमाल के इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपकी स्किन को ग्लोई, शाइनी, चमकदार बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं। अगर आप किसी पार्टी में जा रही हैं, फंक्शन में जा रही है, उससे पहले आप इस फेस पैक को लगा लेंगी तो ऑसम रिजल्ट आपको देगा। और मेकअप करने से आप पहले अगर आप इस रेमेडी को ट्राई करती हैं ना तो आपका जो मेकअप है वो एकदम नेचुरल दिखेगा, फ्लोलेस दिखेगा और आपकी स्किन इतनी चमकदार इससे हो जाएगी। तो इसे लगाने से पहले आपको क्या करना है, अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेना है, क्लीन कर लेना है। इस पैक को आपको पूरी तरीके से अपने चेहरे पे अप्लाई कर लेना है, अच्छे से आप अप्लाई कर लें। जब आप इसे अपने चेहरे पे पूरी तरीके से अप्लाई कर लेंगे तो अप्लाई करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, इसे कम से कम अपने चेहरे पे 20 मिनट्स तक आपको इस तरीके से ही इस पैक को छोड़ देना है। अभी मैं आपको बताऊंगी इस पैक को लगाना किस तरीके से है, कितनी बार लगाना है कि जिससे आपकी स्किन और भी शाइनी और भी ग्लोई हो जाए इस विंटर्स में। तो पूरी तरीके से आप इसे अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर ले पहले, और लगाने के बाद इसे हम 20 मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो आफ्टर 20 मिनट्स ये ड्राई हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अपने ड्राई हाथों से इसे अच्छे से रब करना है दोस्तों। इससे क्या होगा, एक तो आपकी स्किन की जितनी भी मैल है, गंदगी है, वो सारी बाहर आ जाएगी, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ब्राइटन अप दिखेगी। इस तरीके से आप रब करते हुए इसे पूरे स्किन से निकाल लीजिए, अच्छे से मसाज करिएगा पाँच मिनट तक कि जितने भी चेहरे की एक्स्ट्रा गंदगी है वो सब बाहर आ जाएंगे। जो आपके छोटे छोटे हेयर्स होते हैं, बेबी हेयर्स होते हैं स्किन पे, वो भी सारे बाहर निकल जाएंगे। और मैं इसे स्पून से क्लीन कर रही हूँ और आप देख सकते हैं स्किन कितनी ज़्यादा शाइनी और चमकदार इससे हो रही है। इस रेमेडी को दोस्तों आप हफ्ते में तीन से चार बार अपने चेहरे पे कर सकते हो, जिससे आपकी स्किन इतनी औसम दिखने वाली है ना। वन वीक आप इसे ट्राई कीजिए और इसके रिज़ल्ट मेरे साथ शेयर करेंगे तो मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। आप मुझे इसकी जो पिक्चर्स है अपने स्किन की वो मुझे INSTAGRAM पे भी भेज सकते हैं।
इसके बाद अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लीजिए, वॉश कर लीजिए। नॉर्मल पानी से आपको वॉश करना है, कोई भी सोप वगैरह नहीं अप्लाई करना है। तो आप देखेंगे स्किन आपकी इतनी ग्लोई और इतनी शाइनी हो जाएगी ना। ये एक एज अ उपटन का काम आपके चेहरे के लिए करता है, जो आपकी स्किन में चमक लेके आता है, शाइन लेके आता है। इस रेमेडी को आप हफ्ते में तीन बार ट्राई कर सकते हैं। ड्राई ऑयली सारे स्किन वाले से ट्राई कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप इसे मलाई की जगह में दही यूज़ करेंगे। तो आई होप दोस्तों आज का ये वीडियो आपको मेरा ज़रूर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।